Hello everyone, welcome to this channel. I am CS Ritu. Video में बात करेंगे Motherson sumi wiring India limited के बारे में। आज Motherson sumi wiring के फाइनेंशियल रिजल्ट्स आए हैं मार्च क्वार्टर और ईयर एंडेड मार्च 31 2023 के। रिजल्ट्स के साथ कंपनी ने dividend की डिक्लेरेशन भी अपने शेयर होल्डर्स के लिए की है। कैसे नंबर्स कंपनी ने प्रेजेंट किए हैं, कितने का dividend इस कंपनी में आया है, ये हम इस वीडियो में जानेंगे। कंपनी के रेवेन्यू की अगर बात करें तो total revenue from operation company ने मार्च क्वार्टर में रिपोर्ट किया है 1864 करोड़ का। लास्ट ईयर मार्च में कंपनी का रेवेन्यू था 1662 करोड़ का। लास्ट ईयर से कंपनी के रेवेन्यू में 12% का अपसाइड कंपनी ने रिपोर्ट किया है। फुल ईयर के लिए कंपनी का रेवेन्यू आया है 7057 करोड़ का। फुल ईयर के लिए कंपनी का रेवेन्यू लास्ट ईयर से 25% ग्रो हुआ है। टोटल एक्सपेंडिचर भी कंपनी का बढ़ा है। टोटल एक्सपेंडिचर मार्च क्वार्टर में आया है 1699 करोड़ का, जो कि लास्ट ईयर से भी इंक्रीज हुआ है, लास्ट क्वार्टर से भी इंक्रीज हुआ है। फुल ईयर के लिए भी कंपनी के एक्सपेंडिचर बढ़े हैं। प्रॉफिट कंपनी ने रिपोर्ट किया है after all taxes March quarter में 138 करोड़ का। लास्ट ईयर मार्च में कंपनी का प्रॉफिट था 46 करोड़ का, तो लास्ट ईयर से अच्छा अपसाइड कंपनी ने अपने प्रॉफिट में रिपोर्ट किया है। लास्ट ईयर से कंपनी का प्रॉफिट 33% इंक्रीज हुआ है। फुल ईयर के लिए कंपनी का प्रॉफिट आया है 487 करोड़, जो कि लास्ट ईयर से 18% इंक्रीज हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी इंप्रूव हुआ है। मार्च क्वार्टर में ईपीएस आया है 0.31 रुपी, जो कि लास्ट ईयर था 0.1 रुपी। फुल ईयर के लिए भी ईपीएस इंप्रूव हुआ है। फुल ईयर के लिए ईपीएस आया है 1.1, लास्ट ईयर फुल ईयर के लिए ईपीएस था 0.93 रुपी का। कंपनी ने dividend भी डिक्लेयर किया है for the financial year 22-23 0.65 rupee पर शेयर के हिसाब से dividend कंपनी ने डिक्लेयर किया है। ये फाइनल dividend है, इसीलिए ये अप्रूव होगा एनुअल जनरल मीटिंग में। dividend की record date annual general meeting की डेट अभी अनाउंस नहीं हुई है, जैसे ही अनाउंस होगी हम आपको अपडेट कर देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रिजल्ट्स की हाईलाइट अगर हम देखें तो रेवेन्यू आया है 1864 करोड़ का। रेवेन्यू लास्ट क्वार्टर से 10% का इंक्रीज दिखा रहा है। एबिटा आया है 221 करोड़, एबिटा लास्ट क्वार्टर से 23% बढ़ा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आया है 138 crore, profit after tax last quarter से 30% बढ़ा है। एंड लास्ट ईयर मार्च से अगर हम देखें तो रेवेन्यू 12% बढ़ा है और प्रॉफिट 33% बढ़ा है। फुल ईयर की परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो फुल ईयर में कंपनी का रेवेन्यू आया है 7057 करोड़ का, जो कि लास्ट ईयर से 25% बढ़ा है। फुल ईयर के लिए एबिटा आया है 798 करोड़ का, जो कि लास्ट ईयर से 5% बढ़ा है। एंड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आया है 487 करोड़, जो कि लास्ट ईयर से 18% बढ़ा है। कंपनी ने हाईएस्ट एवर रेवेन्यू रिपोर्ट किए हैं। इस बार कंपनी ने 7000 करोड़ का ईयरली रेवेन्यू भी क्रॉस किया है। कंपनी का ईयरली रेवेन्यू आया है 7057 करोड़ का। प्रॉफिटेबिलिटी में भी इंप्रूवमेंट हुआ है। इस ईयर में कंपनी का आरओसीई आया है 44% का एंड कंपनी डेट फ्री है कंप्लीटली। सो ये हाईलाइट्स हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स की। I hope video आपको अच्छा लगा हो। Please like it and please subscribe to this channel. Thank you.